देश में आज लाखों की संख्या में डॉक्टर सेवा दे रहे हैं, पर क्या आप जानते हैं कि देश की पहली महिला डॉक्टर कौन थी? अगर आपका जवाब ना है तो हम बताते हैं उनका नाम और उनकी उपलब्धियों के बारे में। देश की पहली महिला डॉक्टर का नाम आनंदी गोपाल जोशी था। उनका जन्म 31 मार्च 1865 को महाराष्ट्र के कल्याण में हुआ था। यह वो दौर था जब भारत में ब्रिटिश शासन दिनों दिन मजबूत हो रहा था। ब्राह्मण परिवार में जन्मी आनंदी की शादी नौ बरस में हो गई। उनकी शादी 25 साल के गोपाल राव जोशी से हुई। 14 साल की उम्र में आनंदी मां बन चुकी थी, लेकिन 10 दिनों के भीतर ही उनके नवजात बच्चे की मौत हो गई। पर आनंदी जोशी जल्द ही इस सदमे से उभर आई। उन्होंने डॉक्टर बनने की ठानी। अपनी चाहत पूरी करने में उन्हें पति का साथ मिला। उनके पति गोपाल राव ने उन्हें मिशनरी स्कूल में दाखिला दिलाया और आगे की पढ़ाई कराई, जिसके बाद वे कलकत्ता चली गई। यहाँ उन्होंने संस्कृत और अंग्रेजी पढ़ना तथा बोलना सीखा। उनके पति ने उन्हें मेडिकल की पढ़ाई के लिए प्रोत्साहित किया। 1880 में उन्होंने एक प्रसिद्ध अमेरिकी मिशनरी रॉयल वाइल्डर को एक पत्र भेजा। पत्र में उन्होंने अपनी पत्नी की रुचि को देखते हुए अमेरिका में मेडिकल की पढ़ाई की जानकारी मांगी, जहां से जानकारी मिलने पर वो अमेरिका चली गई। उन्होंने पेंसिल्वेनिया के महिला मेडिकल कॉलेज में चिकित्सा कार्यक्रम में एडमिशन लिया। आनंदीबाई ने वर्ष 1886 में 19 वर्ष की उम्र में एमडी की डिग्री हासिल कर ली। वो एमडी की डिग्री पाने वाली भारत की पहली महिला डॉक्टर बनी। उसी साल आनंदीबाई भारत लौट आई। डॉक्टर बनकर देश लौटी आनंदी का भव्य स्वागत किया गया। बाद में उन्हें कोल्हापुर रियासत में अल्बर्ट एडवर्ड अस्पताल के महिला वार्ड में प्रभारी डॉक्टर की नियुक्ति मिली। अपनी मेहनत और लगन के दम पर इतिहास रचने वाली आनंदीबाई के नाम उपलब्धियां भी कम नहीं हैं। शुक्र ग्रह पर बने एक गड्ढे का नाम उनके नाम पर जोशी क्रेटर रखा गया। वहीं Institute for Research and Documentation in Social Science Lucknow Bharat में चिकित्सा विज्ञान को आगे बढ़ाने के लिए उनके शुरुआती योगदान के सम्मान में मेडिसिन के लिए आनंदीबाई जोशी पुरस्कार प्रदान कर रहा है। इसके अलावा महाराष्ट्र सरकार ने महिलाओं के स्वास्थ्य पर काम करने वाली युवा महिलाओं के लिए उनके नाम पर एक फेलोशिप की स्थापना की है। 31 मार्च 2018 को गूगल ने उनकी एक जयंती पर उन्हें गूगल डूडल के साथ सम्मानित किया। केवल 22 साल का जीवन जीने वाली आनंदीबाई का 22 फरवरी अठारह में निधन हो गया। उन्होंने अपने कार्यों से ऐसी छाप छोड़ी जिसे कभी भुलाया नहीं जा सकेगा। तो दर्शकों, कैसी लगी ये जानकारी हमें ज़रूर बताएं और जुड़े रहे IDTV indradhanush के साथ। धन्यवाद।